मैं है स्लामुद्दिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाट टाइम से एक भयानक तूफान के चपेट में अमेरिका के दो राज्य हैं और जिसकी वजह से यहां काफी तबाही हुई है अमेरिका के नैश्विले और टेनेसी में तूफान ने इसकदर कहर बर पाया है कि देखते ही देखते सब कुछ तबाह हो गया है तस्वीरे देखें कि उस तूफान की तबाही का मंजर जिसने भी देखा वो सहम गया इस प्राकिर्तिक आबदा से अमेरिका को जान माल का काफी नुकसान हुआ है पचीस लोगों की जान चली गई है जबकि 150 लोग अस्पताल में भरती हैं और कई ऐसे लोग हैं जो इस तूफान में लापता हो गए हैं और उनकी तलाश की जा रही है तूफान में करीब 50 इमारते मलबे में तबदील हो गए हैं बिजली के खंबे और पेड रास्तों पर गिरे पड़े हुए हैं इस प्राकिर्तिक आबदा से लोगों के माकान तो तबाह हो गए हैं हलाकि कुछ बहुत से लोग तूफान आने से पहले ही अपने घरों को छोड चुके थे और अमेरिका के नैशनल वेजर सर्विस ने जानकारी भी दी थी यह बहुत ही खतरनाक तूफान है और लोगों को खुद ही अपनी सुरक्षा करनी होगी बहरहाल राहत बचाओ कारे जारी है और यह भी जानकारी सामने आ रही है कि तूफान ग्रस्त इलाकों में अमेरिका के राश्टपती डोनाल टरंप खुद दवरा कर हालात का जाइजा लेंगे तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाटेंज ताजा तकन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूल अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें